प्रदेश में कई ऐसी जंजातियां हैं, कई ऐसे लोग हैं जिन तक सरकारी सूधाय नहीं पहुच पाती हैं, खासतोर पर विमुक्त, अर्ध घुमककड और घुमककड प्रजाती के लोग, इनको किस तरह से चिन्नित किया जाएगा और किस तरह से इनक तक सरकार के योजनाओ को फायदा पहुचाए जाएगा, इस पुद्धे पर पाचित करने के लिए राजमंत्री ललिता यादुजी मरसत महजुजे, ललिता जी सबसे पहली बागते इनको चिन्नित कैसी कहला है, देखे अभी तेज तारीक को देवास में बिमुक्त भुमककड अर्ध भुमककर ब को एक पत्र लखा जाएगा, और चिकिप्टी और सर्पंच के बादेम चेंका सर्वे होगा, और जब सर्वे हो जाएगा, तो सर्कार की जो मंसा है, अन्तिम छोड में बैटे हुए ब्यक्ती को लाब देने की, पंडित दीन ग्याल जी के सपनों को साकार करने की मानने मुक् पत्र लिखने माले हैं, इसमें का वेबारी दिक्कत यह आती है कि चूकि इनको स्थाई निवास नहीं होता है, तो ऐसे में योजना उन तक कैसे पहुँचें, बोटर कार्ड का इसमें अड्रेस क्या लिखा जाए, तब हम कुछ वेबारी दिक्कते हैं, देखिए यह जाग मेलती है, वहां जाकी लोग रुखताते हैं, इसलिए इनको घुमकड अगा जाता है, लेकिन दब हम इनको चिन्नेद करेंगे, इनके हम बोटर अर्टि बनेगी, इनका राशन कार्ड बनेगा, इनको हम प्ट्ट देगे, शरकार की जोधना है, इनको पत्ते देने की भी रह आवास की भी योजना है, जो हम 60,000 रुपे देते हैं, उन 10,000 रुपे मद्दो जी का, इनके बच्चों को चात्र बत्य की योजना है, अभी मानने मुक्वन्ती जी ने इनको बच्चों को प्रिषिक्षत की भी किया दाएगा, प्रिषिक्षत केंव भी को ले दाएगे, आप मानने मुक्वन्ती जी ने अभी गुष्णा किया कि इनके बच्चे डॉक्टर बने, इंजिनियर बने, इनकी पीज सरकार बनेगी, तो सबसे पहले जब इनका सर्वे हो जाएगा और इनको जब पट्टा मिलेगा तो इनके हां सारी सुबदाय होगी, इनके हां भी रोड ब पर इनको कहा गया, इनके पुर्खे जो हैं घूमते रहे हैं, वो भी कहने हैं कि इनकी जो विचाडधार है वो बादिल बनेगी, देखिए अंग्रेजों की समय, एक ररनाय बुदा, क्योंकि ये वर्द बहुत युद्धा बर्ग है, आप सब जानते हैं, इनकी बहुत को ये काम, अपन कहें कि जिस तरह से भी अपन कोसित कर देते हैं, इसलिए इनको बहुत कर दिया है, और पहले ये हुआ कि ये जाती के लोग जहां जाएंगे, वहां पर वहां के मुखिया को पत्र देंगे, वहां थाने में हाजरी लगाएंगे, हम इतने दिन के रुखने क जो अग्रेजों के द्वारा किया गया, इस जाती को बहस्कत करके इनको जो मूल अधिकार थे, इन अधिकारों से बंचत किया गया, मानने मुखमांत्री जी ने इनके वो धार करने के लिए जो पीला उठाया है, उखमककर बिमुक्तुमककर बेभाग बनाया गया, और उनकी स झाल